हेलो साथियों, नमस्कार। मेरा नाम Vimla पाल, मेरे YouTube channel video with Vimla पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, और बताइए आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और कमेंट अवश्य करें। और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनसे मेरा यह अनुरोध है कि video को लोगों में शेयर अवश्य करें। दोस्तों, आज हम फिर आए हुए हैं अपने चैनल पर एक नई कहानी के साथ में। तो कहानी कैसी लगी आप लोग कमेंट के माध्यम से अवश्य बताइएगा। दोस्तों, कहानी है मुश्किल कुछ भी हो पर हार नहीं मानना है। दोस्तों, सोने की कीमत सिर्फ सुनार ही समझता है, क्योंकि सुनार जितना भी ज़्यादा सोने को चमकाता है उसको उसकी उतनी ही ज़्यादा कीमत मिलती है। उसी तरह हमारे विद्यार्थी जीवन में भी ऐसा ही है। मतलब विद्यार्थी क्या, हर एक इंसान के ऊपर यह बात लागू होती है कि जो जितनी मेहनत करता है उसको उसका रिजल्ट भी उतना ही अच्छा मिलता है। एक बार की बात है, एक लड़का था जो कि पढ़ने में बहुत कमज़ोर था। एक बार वह लड़का एक अपने दोस्त के घर गया और वहाँ पर जा कर के उसके दोस्त के पिता ने उस बच्चे से कोई सवाल पूछा, पर उस लड़के ने उस सवाल का कोई जवाब नहीं दे पाया, जिसके कारण उस दोस्त उसके दोस्त के पिता ने उस लड़के को समझाया कि बेटा, पढ़ाई इतनी कठिन भी नहीं है जितना आप इससे डरते हो। आप जितना ज़्यादा इसमें मन लगाओगे, जितना ज़्यादा इस पढ़ाई के अंदर समझने की कोशिश करोगे, उतना ही ज़्यादा आप समझ पाओगे, क्योंकि यह सवाल इतना भी कठिन नहीं है। पर हाँ, यह चीज़ आपकी सोच पर आधारित है। अगर आपने यह ठान लिया कि मैं क्या करूं, मुझको तो ये आ ही नहीं रहा, तो वह चीज़ आपके लिए कठिन हो जाएगी। पर अगर आप यह समझेंगे कि यह सवाल कैसे नहीं आएगा, क्योंकि हमारे से बड़े या हमारे और अन्य भाई बहन जो हैं, जिन लोगों ने मुझसे पहले यह एग्ज़ाम पास किया, आखिर में उन लोगों ने भी तो इस सवाल को सॉल्व ही किया। तो जब हमारे भाई बहन इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं कर सकता हूँ।
इसलिए आप आगे तभी बढ़ पाएंगे जब आप अपनी मेहनत, लगन और अपनी इच्छा शक्ति के द्वारा आप उस चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जब तक हमारी इच्छा शक्ति किसी कार्य को करने के लिए तैयार है, तब तक हमें कोई भी कार्य मुश्किल नहीं लगेगा। जब हमारी इच्छा शक्ति ही कमज़ोर होगी, तब हर एक कार्य हमारे लिए बहुत मुश्किल रहेगा। इसलिए यह बात उस लड़के की समझ में आ गई और फिर अगले दिन से वह लड़का प्रतिदिन अपने स्कूल के होमवर्क को सबसे पहले आने के बाद करता था। उसके बाद वह खाना खाता, खाना खाने के बाद फिर शाम को थोड़ी देर टहलने जाता और टहल के वापस आने के बाद में फिर वह पढ़ने के लिए बैठ जाता। उस लड़के को अपने दोस्त के पिता द्वारा समझाई गई बात बहुत अच्छी लगी और उसके बाद वह लड़का मन लगा करके पढ़ाई करने लगा। वही लड़का आगे चल करके एग्ज़ाम में टॉप किया और अपने स्कूल का नाम और अपने माता पिता का नाम रोशन किया। दोस्तों, यह रही छोटी सी कहानी। कहानी कैसी लगी आप लोग कमेंट के माध्यम से अवश्य बताइएगा। अब हम फिर मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली video में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।